कल हमने ये सीखा और समझा था कि ये मनुष्य जीवन बड़ा अनमोल है और इसके हमें इसका पल पल सदुपयोग करते रहना चाहिए। आज मैं आपको मेरे जीवन से जुड़ी हुई एक महत्वपूर्ण बात बताना चाहूँगा। अगर मेरे जीवन में खुशी है, मेरे जीवन में आनंद है, मेरे जीवन में प्रसन्नता है, तो उसके पीछे अगर कोई सबसे बड़ा कारण है तो वही मंत्र मैं आज आपको दे रहा हूं, और वो है अपने जीवन में शुक्राना समर्पित करने का भाव। अपने जीवन में शुक्राना समर्पित करने का भाव, धन्यवाद करने का भाव। जब भी मैं सुबह उठता हूं तो सबसे पहले अपना मुंह धोने के बाद बाहर आता हूं और बाहर आकर के इस धरती माँ को देख करके मुस्कुराता हूं और प्रणाम करता हूं, आकाश को देख करके मुस्कुराता हूं और प्रणाम करता हूं, और इस सुंदर प्रकृति को देख करके मुस्कुराता हूं और प्रणाम करता हूं, और अपने जीवन को देख करके भी प्रणाम करता हूं और मुस्कुराता हूं। जब जब इंसान शुक्राना के भावों से भरा हुआ होता है, जब जब इंसान धन्यवाद के भावों से भरा हुआ होता है, तो उसे अपने जीवन में कभी शिकायत का मौका नहीं रहता है। हमारे दुख का कारण अगर कोई है तो वो है हमारे दिमाग में हर समय शिकवा पलता रहता है और जुबान पर हर समय शिकायतें पलती रहती है। अगर दिमाग में शिकवे पलते हुए रहेंगे और जुबान पर शिकायतें पलती हुई रहेगी तो हम कभी जीवन से संतुष्ट नहीं हो पाएंगे। और उसकी बजाय अगर दिमाग में शुक्राना होगा और जुबान पर साधुवाद का भाव होगा तो मानकर चलिए हम अपने आप से भी संतुष्ट रहेंगे और औरों से भी संतुष्ट रहेंगे। हमारे जीवन में अगर सबसे बड़ा कोई दोष, सबसे बड़ी कोई गड़बड़ी है तो वह है शिकायत करने की आदत। कौन सी आदत? शिकायत करने की आदत, कंप्लेन करने की आदत। हमें अपने माँ बाप से शिकायत रहती है, पति को अपने पत्नी से शिकायत रहती है और पत्नी को पति से शिकायत रहती है, माँ बाप को बच्चों से शिकायत रहती है, और हमारा हमारा कोई पड़ोसी है तो हमें पड़ोसी से भी शिकायत रहती है। कभी हमें अपने शहर से शिकायत रहती है, कभी हमें नेताओं से शिकायत रहती है, कभी हमें देश से शिकायत रहती है। इतना ही नहीं, कभी कभी तो हम भगवान से भी शिकायतें करने लग जाते हैं। अभी एक स्टडी हुई है और उसमें यह बताया गया है कि जो लोग मंदिर जाते हैं वो तीन कारण से मंदिर जाया करते हैं। नंबर एक, नंबर एक जो मंदिर में जाते हैं वो है या तो वो भगवान से कुछ ना कुछ मांगने के लिए जाया करते हैं। नंबर दो, कुछ लोग भगवान से शिकायतें करने के लिए जाया करते हैं और नंबर तीन, जिनके जीवन में कोई दिक्कत है, समस्या है, तो वो उसका समाधान मांगने के लिए जाया करते हैं। तो हम अपने आप से पूछें कि हम इन तीन में से किस में आते हैं? हम इन तीन में से किस में आते हैं? या तो मंदिर में हम अपनी समस्या का भगवान से समाधान पाने के लिए जाते हैं, या नंबर दो मांगने के लिए जाते हैं, या फिर नंबर तीन शिकायत करने के लिए जाते हैं कि भगवान ये नहीं दिया, भगवान वो नहीं दिया, भगवान तूने ऐसा नहीं किया, भगवान तूने वैसा नहीं किया। तो जब हम मंदिर जाते हैं तो हमें वहां पर दो तरह के भिखारी मिलते हैं। एक अमीर भिखारी मिलते हैं और एक गरीब भिखारी मिलते हैं। एक अमीर भिखारी मिलते हैं, एक गरीब भिखारी मिलते हैं। पूछा गया कि दोनों में फर्क क्या है, तो इतना सा फर्क बताया गया कि जो मंदिर के बाहर होता है वो गरीब भिखारी होता है और जो मंदिर के अंदर होता है वो। तो मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, इन तीन कैटेगरी के अलावा भी एक और कैटेगरी के लोग होते हैं जो मंदिर में न तो मांगने के लिए जाते हैं न शिकायत करने के लिए जाते हैं। वो तो मंदिर में जाते हैं तो भगवान को धन्यवाद और शुक्राना समर्पित करने के लिए जाया करते हैं। तो हम वो चौथी कैटेगरी के लोग बने, मंदिर में जाएं तो भगवान से न तो शिकायत करने के लिए जाएं, न भगवान से मांगने के लिए जाएं, न अपनी समस्या का समाधान के लिए जाएं, वरन वो लोग बड़े किस्मत वाले और बड़े पॉजिटिव लोग होते हैं जो मंदिर में जाते हैं और भगवान को धन्यवाद करते हैं कि प्रभु तेरी बड़ी कृपा है। हकीकत यह है कि मेरे जीवन में तो इतना अच्छा भाग्य नहीं था, लेकिन तूने मेरे भाग्य से भी मुझे ज़्यादा दिया है, तूने मेरी किस्मत से भी मुझे ज्यादा दिया है। अरे मेरी औकात तो स्कूटर की नहीं थी, मेरी औकात तो स्कूटर की भी नहीं थी, पर तेरी बड़ी कृपा है कि तूने मुझे चार पहियों वाली गाड़ी दे रखी है, चार पहियों वाली गाड़ी दे रखी है। गुरु नानक देव के बारे में एक प्यारी घटना आती है। वो किसी गांव में पहुंचे, किसी गांव में पहुंचे तो उनके गांव में एक भक्त रहता था। तो वो भक्त नानक देव के पास पहुंचा और कहा कि प्रभु मेरी कुटिया में पधारो, मेरी कुटिया में पधारो, वहां पर सत्संग करो, वहां पर प्रवचन करो, वहां पर प्रभु की अरदास और भक्ति कीजिए। गुरु नानक देव ने कहा जरूर आऊंगा, मैं जरूर आऊंगा। लेकिन उस व्यक्ति ने कहा कि क्या बताऊं, मेरे पास अभी तो केवल झोपड़ी ही है, मेरे पास तो केवल झोपड़ी ही है। आपके तो बड़े बड़े सेठ भगत है और उनके बड़े बड़े राजमहल है, पर मेरे पास तो छोटी सी कुटिया है, छोटी सी झोपड़ी है। अगर आप पधार जाएंगे तो मुझ पर बड़ी कृपा होगी, बड़ी मेहरबानी होगी। और कहते हैं कि नानक देव वहां पर पधारते हैं, कुटिया में विराजते हैं और वहीं पर संगत करना शुरू कर देते हैं, वहीं पर भक्ति करना शुरू कर देते हैं। सैकड़ों लोग आते हैं और उनके साथ में प्रभु की भक्ति और अरदास करना शुरू कर देते हैं। वो भक्त गुरु नानक देव से कहते हैं कि अगर मेरे पास बड़ी कोठी होती तो मैं कोठी में भी आपका सत्संग प्रवचन जरूर करवाता, लेकिन क्या करूं, परमात्मा ने तो अभी मुझे कुटिया ही दे रखी है। लेकिन आपकी बड़ी मेहरबानी, आपकी बड़ी कृपा कि आप इस गरीब दास के घर भी आपने पधारने की कृपा की। तो गुरु नानक देव ने कहा कि भाई हो सकता है कि तू पैसे से गरीब होगा, लेकिन मुझे लग रहा है तू दिल से तो बहुत बड़ा अमीर है, तो दिल से तो बहुत बड़ा अमीर है। और कहते हैं कि वहां पर लंगर चलता है, सैकड़ों लोग आते हैं और जीम करके चले जाते हैं। और गुरु नानक देव अगले गांव में पहुंचते हैं और वहां पर भी उनके बहुत सारे भक्त रहते हैं। और पता नहीं नानक देव को क्या होता है, वो चार भक्तों को पिछले गांव में भेजते हैं और जिस कुटिया में, जिस झोपड़ी में उन्होंने सत्संग प्रवचन किया था, और वो चार लोग जाते हैं और उस भक्त को कहते हैं कि भाई हम तेरी झोपड़ी हटाने के लिए आए हैं, हम तेरी झोपड़ी गिराने के लिए आए हैं। उसने कहा भाई क्यों, मेरी ये छोटी सी तो झोपड़ी है, छोटी सी कुटिया है, इसको भी अगर आप गिरा दोगे, इसको भी हटा दोगे तो फिर मैं कहाँ पर रहूंगा, मैं कहाँ पर रहूंगा। तो उन्होंने कहा कि ये तो नानक देव की आज्ञा है, ये तो गुरु नानक जी ने हमें कहा है। और जैसे ही उसने ये सुना, अच्छा उनकी आज्ञा है तो ठीक है, इस झोपड़ी को भी हटा दो, इस झोपड़ी को भी हटा दो, अगर वो चाहते हैं तो उनकी हर रजा में मेरी, उनकी हर रजा में मैं राजी हूं। अगर मुझे जमीन पर भी रहना पड़े तो मैं जमीन पर रहने के लिए भी तैयार हूं। और कहते हैं कि झोपड़ी उनकी गिरा दी जाती है, उनकी झोपड़ी गिरा दी जाती है। और वो चार लोग जाते जाते उसे कहते हैं कि अब तुझे यहाँ पर झोपड़ी को गिरा तो दिया है, लेकिन गुरु नानक देव ने कहा है कि तुम्हें यहाँ पर राजमहल वापस खड़ा करना है, तुम्हें यहाँ पर वापस राजमहल, बड़ी कोठी खड़ी करनी है। उसने कहा मेरे पास तो कुछ नहीं है, मैं कैसे खड़ी करूंगा, मेरे पास तो कुछ नहीं है, कैसे खड़ी करूंगा। तो उन्होंने कहा कि ये सब चिंता तो नानक देव पर छोड़ दे, ये सब चिंता तो नानक देव पर छोड़ दे, तू तो बस मजदूरों को बुला और खुदाई करनी शुरू कर दे। और कहते हैं कि वो मजदूरों को बुलाता है, खुदाई करनी शुरू कर देता है। और कृपा ऐसी बरसती है कि जिस वो झोपड़ी में रहा करता है और उस जब जमीन की खुदाई की जाती है तो उसके नीचे से सोने और हीरे के कलश उसे मिल जाया करते हैं, उसे सोने और हीरे से भरे हुए कलश मिल जाते हैं। और देखते ही देखते वो उस गांव का सबसे बड़ा सेठ बन जाता है, सबसे बड़ा अमीर बन जाता है। और वहां पर एक बहुत बड़ी शानदार कोठी खड़ी कर देता है, शानदार महल खड़ा कर देता है। और कहते हैं कि छह महीने के बाद गुरु नानक देव वापस उसी गांव में आते हैं।
उसी गांव में आते हैं और उनके भक्तगण कहते हैं कि ये जो आपको ये जो कोठी दिखाई दे रही है, ये जो आपको महल दिखाई दे रहा है, आपने कभी यहीं पर सत्संग किया था, यहीं पर प्रभु की भक्ति की थी। और कहते हैं कि वो जो अमीर व्यक्ति जो गांव का सबसे बड़ा सेठ बना हुआ होता है, वो भागा भागा गुरु नानक देव के पास आता है और कहता है कि गुरुजी गुरुजी गुरुजी, पिछली बार तो आपने इसी झोपड़ी में सत्संग किया था, लेकिन आपकी ऐसी कृपा हुई कि झोपड़ी झोपड़ी ना रही है, झोपड़ी भी महल बन गया है। अब आपको इस महल में आकर के सत्संग करना है, प्रवचन करना है। और गुरु नानक देव उस महल में आकर के, उस कोठी में आकर के सत्संग प्रवचन करते हैं और वो सेठ लगातार उनकी सेवा में खड़ा रहता है, लगातार उनकी सेवा में खड़ा रहता है और कहता है कि आज जो कुछ भी है वो सब आपकी ही कृपा का परिणाम है। और गुरु नानक देव कहते हैं कि जब इंसान का दिल अमीर होता है और भले ही उसके पास पैसा हो कि ना हो, लेकिन अगर इंसान का दिल अमीरी से भरा हुआ है, उसकी कृपा और आशीर्वाद से भरा हुआ है, उसके प्रति अगर नतमस्तक वो रहता है, तो वो झोपड़ी भी झोपड़ी नहीं रहती, वो झोपड़ी भी एक दिन महल बन जाया करती है। तो हो सकता है कि आज हमारे पास कुछ नहीं हो, तो उसके लिए हमें भगवान को कभी कोसना नहीं चाहिए, भगवान से शिकायत नहीं करनी चाहिए कि भगवान तूने तो कुछ नहीं दिया, ये नहीं दिया, वो नहीं दिया। जो है, जो मिला है, उसके लिए भी हमें शुकराना भाव से भरे हुए रहना चाहिए। और रोज सुबह उठ कर के ये चार शब्द जरूर बोलने चाहिए। रोज सुबह उठ कर के ये चार शब्द जरूर बोलने चाहिए कि हे प्रभु आपका बहुत बहुत धन्यवाद। क्या सुबह उठ करके ये चार शब्द कौन से बोलने चाहिए? हे प्रभु आपका बहुत बहुत धन्यवाद, तूने जो दिया है वो मेरी किस्मत से ज्यादा दिया है, तूने जो दिया है वो मेरे भाग्य से ज्यादा दिया है। अरे मेरे नसीब में तो कच्ची बस्ती में पैदा होने लिखा था, लेकिन तेरी बड़ी कृपा की तूने मुझे अच्छी बस्ती में पैदा कर दिया। अरे मेरे नसीब में तो नहीं था, मेरे नसीब में तो नहीं था कि मैं किसी दुकान का और किसी ऑफिस का मालिक बनता, तेरी कृपा रही कि तूने मुझे किसी दुकान और ऑफिस का मालिक बना दिया। अरे मेरी तो किस्मत इतनी नहीं थी कि मैं तो किसी झोपड़ी में रहने लायक था, लेकिन तेरी कृपा की तूने मुझे कोठी का सेठ बना दिया। तो जो मिला है उसके प्रति अगर हम शुकराना के भाव से भरे हुए रहेंगे तो मान कर चलिए जिंदगी में हमें अपने आप से कभी शिकायत नहीं रहेगी। बाकी तो इंसान को कितना भी मिल जाए लेकिन उसका मन कभी तृप्त नहीं होता, कभी शांत और संतुष्ट नहीं होता है। आपको मालूम है, हम सबको एक ही गिला है, हम सबको एक ही गिला है, और गिला ये है, हम सबको एक ही गिला है, क्या बताऊं यार, पड़ोसी को बहुत ज्यादा मिला है। हम सबको एक ही गिला है, और क्या कि पड़ोसी को मुझसे ज्यादा मिला है। हो सकता है कि पड़ोसी को ज्यादा मिला होगा, लेकिन मुझे जो मिला है वो तो मेरे भाग्य से ज्यादा मिला। जो मुझे मिला है वो मेरे भाग्य से ज्यादा मिला है। जैसे हम जहां पर रहते हैं वहां पर एक तरफ चार मंजिला मकान है और दूसरी तरफ झोपड़ी है। तो अगर हम चार मंजिला मकान को देखेंगे तो हमारे मन में क्या आएगा? क्या आएगा? हैं? क्या आएगा? हमारे मन में आएगा, ए भगवान, अरे तूने पड़ोसी को तो चार मंजिला मकान दिया और मुझे तो केवल ये छोटा सा मकान, मुझे केवल छोटा सा मकान दिया है। और उसको देख देख के, देख देख के, उसको देख देख के हमारी केवल गर्दन ही नहीं दुखेगी, हमारा मन भी दुखेगा, मन भी दुखेगा, गर्दन भी दुखेगी। भगवान तूने उसको तो इतना दिया और मुझे कुछ नहीं दिया। और उसकी बजाय अगर झोपड़ी वाले को देखेंगे तो क्या मन में आएगा? क्या आएगा? झोपड़ी वाले को देखेंगे तो मन में आएगा कि प्रभु तेरी बड़ी कृपा है कि तूने तो केवल उसको झोपड़ी ही दी है, मुझे कम से कम पक्का मकान तो दिया है। हमारे गुरुदेव कहा करते हैं, उनका एक वाक्य बड़ी पूरी दुनिया में पॉपुलर हुआ है, और उन्होंने कहा है कि जीवन में कभी ऐसी परिस्थिति आ जाए, कभी ऐसी नौबत आ जाए कि पांवों में पहनने को जूते भी नसीब ना हो। कभी जिंदगी में ऐसी नौबत आ जाए कि पांवों में पहनने को जूते भी नसीब ना हो, तो उस समय भी भगवान से शिकायत मत करना, उस समय भी भाग्य को कोसना मत, भगवान को कोसना मत। उस समय भी परमात्मा से ये कहना कि प्रभु तेरी बड़ी कृपा है, प्रभु तेरी बड़ी कृपा है, मानता हूं कि मेरे पांव में पहनने को जूते नहीं हैं, लेकिन तेरी बड़ी कृपा कि इस दुनिया में लाखों लोग हैं जिनके पांव ही नहीं हैं, तूने कम से कम मुझे पांव तो दिए हैं, तूने कम से कम मुझे पांव तो दिए हैं, पांव में जूते नहीं दिए तो क्या हुआ, कम से कम पांव तो दिए हैं। अगर इंसान हर समय शुक्राना के भाव से भरा हुआ रहेगा, धन्यवाद के भाव से भरा हुआ रहेगा, तो मानकर चलिए उसे कभी अपने आप से असंतुष्टि नहीं होगी, कभी मन में बेचैनी पैदा नहीं होगी, कभी मन में परेशानी पैदा नहीं होगी। तो इसमें हर समय हमें अपने आप को धन्यवाद के भावों से भरे हुए रहना चाहिए। प्रभु के प्रति भी धन्यवाद, अपने माता पिता के प्रति भी धन्यवाद, अपनी पत्नी और पति के प्रति भी धन्यवाद, अपने बच्चों के प्रति भी धन्यवाद, अपने पड़ोसी के प्रति भी धन्यवाद, अपने सहयोगियों के प्रति भी धन्यवाद, सबके लिए धन्यवाद, और इस जीवन के लिए भी धन्यवाद कि प्रभु की कृपा है कि हमें ये सुंदर जीवन मिला है। अगर जीवन में संघर्ष हो, जीवन में परेशानी हो, जीवन में दिक्कत हो तो भी कोई बात नहीं, फिर भी अपने जीवन के प्रति हमेशा धन्यवाद के भावों से भरे हुए रहना चाहिए। क्योंकि याद रखना, फिल्मों में कठिन रोल उन्हीं को दिया जाता है जो सबसे शानदार एक्टर हुआ करते हैं। फिल्मों में कठिन रोल उनको ही दिया जाता है जो सबसे बेस्ट एक्टर हुआ करते हैं। तो अगर हमारे जीवन में कठिनाइयां आ रही है तो इसका मतलब क्या है? भगवान हमें शानदार एक्टर बनाना चाहता है। तो जीवन में संघर्ष हो तो संघर्ष को भी हंसते हंसते स्वीकार कर लो, क्योंकि संघर्ष एक दिन संघर्ष नहीं रहता। संघर्ष भी अगर हंसते हुए स्वीकार किया जाए तो संघर्ष भी एक दिन हर्ष में बदल जाया करता है। संघर्ष भी हर्ष में बदल जाया करता है। एक बड़ी प्यारी घटना आती है, एक बड़ी प्यारी घटना आती है तितली से जुड़ी हुई। कहते हैं कि जब तितली छोटी होती है तो वो कोकून में हुआ करती है, और कोकून में हुआ करती है तो एक व्यक्ति को तितलियों से बड़ा प्रेम था और जब भी तितलियों को देखता था तो उसका मन बड़ा खुश और प्रसन्न हो जाता था। तो एक बार वो जंगल में गया हुआ था तो उसने देखा कि एक तितली अपने बिल से बाहर निकलने के लिए कोशिश कर रही थी, प्रयास कर रही थी, संघर्ष कर रही थी, लेकिन वो बाहर निकल नहीं पा रही थी। और जैसे ही उसने ये देखा तो उसके मन में दया भाव आई और उसने क्या किया, उसके बिल को कैंची से काट दिया और वो तितली तुरंत बाहर तो आ गई, लेकिन बाहर आकर के वो उड़ नहीं पाई। बाहर आकर के वो उड़ नहीं पाई। ये देखा तो उसका मन बड़ा दुखी हुआ, ओहो ये क्या बात है, ये तितली उड़ क्यों नहीं पा रही है। और तभी पास में से एक अनुभवी व्यक्ति गुजरा तो उसने उससे पूछा कि ये तितली उड़ क्यों नहीं पा रही है। तो उस व्यक्ति ने कहा, अरे भाई, तूने इसके बिल को काट करके इसके संघर्ष को कम कर दिया। तूने इसके बिल को काट करके इसके संघर्ष को कम कर दिया। जब तितली अपने बिल से बाहर निकली के संघर्ष करती है, लगातार संघर्ष करती है, तो संघर्ष करने से उसके पांख मजबूत हो जाते हैं, उनमें ताकत आ जाती है, उनमें हौसला आ जाता है। और परिणाम, जब ये लगातार एक महीने तक संघर्ष करती है, करती है, करती है, और इसका परिणाम ये आता है कि इसके पंख इतने मजबूत हो जाते हैं, इसका शरीर तो इतना बड़ा होता है और पंख छोटे से होते हैं, लेकिन संघर्ष करते करते पंख इतने मजबूत हो जाते हैं कि उस भारी शरीर के साथ भी वो उड़ने में सफल हो जाती है। तो जीवन में अगर संघर्ष आ रहे हैं तो उससे भागने की कोशिश मत कीजिए, वरन उसका भी सामना करने की कोशिश कीजिए, क्योंकि संघर्ष ही एक दिन जीवन में हर्ष का निर्माण किया करते हैं। कठिनाइयां ही एक दिन जीवन में अच्छे अवसर पैदा किया करती है। तो कहने का सार आप सब भाई बहनों को मैं इतना ही निवेदन कर रहा हूं कि सुबह उठ करके, सुबह उठ करके आज से हम चार शब्द जरूर बोलेंगे अपने आप से। कौन से शब्द? कौन से शब्द?
हे प्रभु आपका बहुत बहुत धन्यवाद। सभी जोर से बोलिए, हे प्रभु आपका बहुत बहुत, और जोर से अपने आप को मोटिवेट करते हुए, हे प्रभु आपका बहुत बहुत, हे प्रभु आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर प्रभु पर रखेंगे आस्था, अगर प्रभु पर रखेंगे आस्था, तो याद रखना बंद द्वारों में भी खुल जाएगा रास्ता, बंद द्वारों में भी खुल जाएगा रास्ता। आप सबके लिए बहुत बहुत।